हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों मैं लेके आ चुका हूं आपके लिए Jharkhand olympiad exam class seventh के दोस्तों साइंस के क्वेश्चन का पार्ट टू लेके आ चुका हूं। तो देखिए दोस्तों जल्दी से देख लीजिए क्वेश्चंस को। इसमें देखिए दोस्तों जो पहला क्वेश्चन है, आमाशय की प्रकृति कैसी होती है? तो आमाशय की प्रकृति यू आकार की होती है। नेक्स्ट है, अमीबा भोजन कैसे पकड़ता है? तो अमीबा भोजन दोस्तों अपने कूटपादों से कूटपादों से या पादहाव से पकड़ता है। नेक्स्ट है, मधुमक्खी मधुमक्खी एवं मरमर पक्षी में खाद्य अंतर्ग्रहण की विधि का नाम क्या है? तो दोस्तों इस विधि का नाम है चूसना, चूसना विधि इसका नाम है। नेक्स्ट है, पाचन तंत्र के किस भाग में भोजन में कोई परिवर्तन नहीं होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रसिका, ग्रसिका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें क्या है दोस्तों, भोजन में कोई परिवर्तन नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ भोजन भोजन को क्या है आगे की ओर बढ़ाया जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा जानवर रोमंथी है? कौन सा जानवर रोमंथी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाय, गाय इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भोजन भोजन के किस विधि द्वारा छोटे छोटे टुकड़ों में पीस पीसा जाता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यांत्रिक विधि द्वारा, यांत्रिक विधि द्वारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जीवों में कौन सा अंग होता है? जीव जीव कौन सा जीव का कौन सा अंग है? तो दोस्तों जीव कौन सा अंग है? ये क्या है, एक एक पेशीय है। मांसल क्या है, पेशीय है। कृतक दांत का क्या कार्य है? तो दोस्तों काटना, काटना क्या है, कृतक दांतों का कार्य है। लाल रस किसे कहते हैं? तो लार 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 को लाल रस कहते हैं। पौधे अपना भोजन किसके द्वारा बना बनाते हैं? तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण के द्वारा बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे अपने भोजन किसके द्वारा बनाते हैं? प्रकाश संश्लेषण हो गया। आमाशय क्या स्रावित करता है? तो दोस्तों श्लेष्मल, पाचन रस, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, तो उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जीवन रक्षक घोल ओ आर एस कौन सा घटक नहीं है? तो दोस्तों इनमें से कौन सा घटक नहीं है? तो नींबू का रस इसमें अलग हो जाएगा। पानी पानी भी क्या है, घोल है, नमक भी घोल, चीनी का भी घोल होता है, नमक का भी घोल होता है, लेकिन नींबू का रस क्या है, अलग है। नेक्स्ट है, जीवन काल के आधार पर दांत दांत कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों दांत क्या है, चार प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट है, पौधे अपना भोजन किसके द्वारा बनाते हैं? तो प्रकाश संश्लेषण हो जाएगा इसका, ये हो गए। इसके बाद है दोस्तों जीवन काल के आधार पर चार प्रकार के होते हैं। पाचन में सबसे पहली प्रक्रिया कौन सी होती है? तो पाचन में सबसे पहली प्रक्रिया अंतर्ग्रहण, भोजन को ग्रहण किया जाता है। नेक्स्ट है, बड़ी आंत की लंबाई कितनी होती है? तो दोस्तों इसकी लंबाई होती है डेढ़ मीटर। नेक्स्ट है, जीभ का कार्य क्या है? तो जीभ का कार्य दोस्तों भोजन को भोजन को क्या है, लचीला लचीला बनाना है। नेक्स्ट है, जीवन काल के आधार पर दांत कितने प्रकार के होते हैं? ये हो गए। इसके बाद है, जीभ का कार्य क्या है? देखिए दोस्तों, भोजन को लाल रस को मिलाना, भोजन को निगलना, भोजन के स्वाद के अनुभव अनुभव करना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, जटिल खाद्य पदार्थों का सरल पदार्थों में परिवर्तित होना या टूटना क्या कहलाता है दोस्तों? तो इसका क्या हो जाएगा? विखंडन। विखंडन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जलीय प्राणी कौन कौन से हैं? तो दोस्तों मछली है, कछुआ है, मगरमच्छ है, उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मानव और जंतुओं में शिशु अपना भोजन कैसे ग्रहण करते हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पीकर। तो दोस्तों मानव में जो शिशु होते हैं वो क्या है, कैसे ग्रहण करते हैं? पीकर। नेक्स्ट है, मधुमक्खी और मरमर पक्षी अपना भोजन कैसे ग्रहण करते हैं? तो दोस्तों पौधों को मकरंद, पौधे का मकरंद चूस कर। नेक्स्ट है, शरीर में स्वस्थ एवं गतिशील बनाए रखने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा खाद्य पदार्थों की। नेक्स्ट है, कौन अपना भोजन प्रत्यक्ष रूप से पौधों से प्राप्त करते हैं? तो जीव जंतु, प्राणी सभी, उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर आंसर हो जाएगा। जलीय प्राणी पानी में तैरने के लिए कणों का भक्षण कैसे करते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छान कर। जलीय प्राणी तैरने के लिए छान कर। नेक्स्ट है, सर्प वंश के प्राणी अपना भोजन कैसे प्राप्त ग्रहण करते हैं? तो निगल कर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भोजन, नेक्स्ट भोजन के साथ, भोजन के साथ आए जीवाणुओं को कौन कौन नष्ट करता है? तो अम्ल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आमाशय का कार्य क्या है? तो आमाशय का क्या कार्य है दोस्तों? पाद पदार्थों का विघटन करना, पाचन रस स्रावित करना। तो ए और बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आमाशय की आंतरिक स्तर, आंतरिक स्तर में कौन सुरक्षा प्रदान करता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्लेष्मल। नेक्स्ट है, भोजन के साथ जीवाणु में आए, ये हो गए। इसके बाद देखिए दोस्तों, ऊन से, ऊन से क्या बनाया जाता है? तो ऊन से स्वेटर बनाया जाता है। ऊन से क्या बनाया जाता है? स्वेटर। अंगोर, अंगोरा ऊन को हम कहाँ से प्राप्त करते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अंगोरा नस्ल की बकरी से। नेक्स्ट है, पौधे से कौन कौन से रेशे प्राप्त होते हैं? तो पौधे से दोस्तों हमेशा पौधे से कपास प्राप्त होता है। पौधे से कपास प्राप्त होता है, उसको इस, उस, उसको क्या है, इसमें ऊन, उससे ऊन बनाया जाता है, फिर रेशम, फिर पॉलिएस्टर बनाया जाता है। पौधे से कपास ही प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, याक की ऊन कहाँ से प्राप्त होती है? तो याक की ऊन लद्दाख से प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, भेड़ बकरी, भेड़ बकरी याक से हमें क्या प्राप्त होता है? तो भेड़ और बकरी और याक से हमें ऊन प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, भेड़ कौन भेड़ कौन पालते हैं? तो भेड़ कौन पालते हैं? गडरिया पालते हैं। नेक्स्ट है, भेड़ों की मारवाड़ी नस्ल कौन से राज्य में पाई जाती है? तो गुजरात इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कश्मीरी बकरी के बालों से क्या बनाया जाता है? तो कश्मीरी बेहतरीन शॉलें, शॉल बनाई जाती हैं। कश्मीरी बकरी के बाल कैसे होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुलायम। भेड़ों की भारतीय नस्लें कौन सी हैं? तो मुर्रा, नीली रावी, सूरती, तो उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अंगोरा नस्ल की बकरियाँ कहाँ पाई जाती हैं? गुजरात में पाई जाती हैं। दक्षिण अमेरिका में ऊँटों की कौन कौन सी जातियाँ पाई जाती हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लामा और एल्पेका। नेक्स्ट है, बेहतरीन शॉलें क्या हैं? तो बेहतरीन शॉलें क्या हैं? पश्मीना शॉलें। बेहतरीन शॉलें कौन सी हैं? पश्मीना शॉलें। रेशम के कीड़े किस पेड़ की पत्तियों को खाते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा शहतूत। नेक्स्ट है, रेशम से प्राप्त करने के लिए प्राप्त करने के लिए रेशम के कीड़े को पालने पालन करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो रेशम उत्पादन कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक फाइबर नहीं है? तो प्राकृतिक फाइबर कौन सा नहीं है? रेयॉन। रेयॉन क्या है? सेल्यूलोज से बनाया हुआ नकली रेशम। तो ये क्या है? नकली है, प्राकृतिक है, प्राकृतिक नहीं है। रेशम कीटों में के अंडे से क्या निकलता है? तो कैटरपिलर। कैटरपिलर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रेशम का रेशा किसका बना होता है? तो प्रोटीन का बना होता है। नेक्स्ट है, रेशम के कीट की मुख्य आहार क्या है? तो रेशम के कीट का मुख्य आहार है शहतूत की पत्तियाँ। रामपुर बुसार कौन सी बक, किसका नस्ल है? तो रामपुर रामपुर बुसार क्या है? भेड़ की नस्ल है। नेक्स्ट है, गलीचे की ऊन कौन सी नस्ल के भेड़ से बनती है? तो नली नली नस्ल की भेड़ से बनती है। निम्न में से जांतव रेशे कौन से हैं? तो जांतव रेशे क्या हैं? ऊन। नेक्स्ट है, ऊन, जांतव का मतलब होता है जंतुओं से प्राप्त होने वाले, तो ऊन क्या है? जंतुओं से प्राप्त होती है। नेक्स्ट है, भेड़ की या बकरी की ऊन का रंग प्राय हमेशा कैसा होता है? तो काला होता है। नेक्स्ट है, भेड़ पालन का क्षेत्र कौन सा नहीं है? तो दोस्तों महाराष्ट्र नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक फाइबर है? तो कौन सा प्राकृतिक फाइबर है? पटसन। जूट क्या है? पटसन या जूट क्या है? प्राकृतिक फाइबर है। नेक्स्ट है, ऊन प्राप्त नहीं होती है तो किससे प्राप्त नहीं होती है? हिरण से।
नेक्स्ट है, सर्दियों में कैसे कपड़े पहने जाते हैं? तो सर्दियों में हमेशा कैसे पहने जाते हैं? रे, रे, कैसे? ऊनी ऊनी वस्त्र पहने जाते हैं। ताप मापने के लिए कौन सा मापक्रम का उपयोग किया जाता है? तो देखिए दोस्तों, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन माप, ये सभी उपयोग किए जाते हैं। ऊष्मा क्या है? ऊष्मा क्या है दोस्तों? ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है। ऊष्मा जिसमें गर्माहट अनुभव होती है। ऊष्मा एक वस्तु है, एक वस्तु से दूसरे वस्तु में परिवर्तित होती है। तो ये सभी इसके आंसर हो जाएंगे। सूती वस्त्र किन रेशों से बनाए जाते हैं? तो दोस्तों सूती वस्त्र पादपों से बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है, स्टेनलेस स्टील पैन का निचला हिस्सा तांबे का होता है क्योंकि तांबा क्या है? बेहतरीन कंडक्टर है, अर्थात तांबा क्या है? सुचालक है, ताप का सुचालक होता है। निम्न में से वायु दाब किसकी सहायता से मापा जाता है? तो वायु दाब मापने के लिए वायु दाब बैरोमीटर, बैरोमीटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, ताप मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो थर्मामीटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, ऊनी वस्त्र किन रेशों से बनाए जाते हैं? तो जांतव रेशों से बनाए जाते हैं, जंतुओं से। ऊष्मा किस प्रकार का स्थानांतरीकरण होती है? तो ऊष्मा कैसे स्थानांतरित होती है? गर्म से ठंडी वस्तुओं की ओर स्थानांतरित होती है। किस प्रकार द्वारा हरी सब्जी, किस प्रक्रम द्वारा हरी, किस प्रक्रम द्वारा सब्जी बनाते समय हैंडल गर्म हो जाते हैं? तो चालन की, चालन विधि द्वारा। उस वो क्या है, इलेक्ट्रॉन का चालन क्या है होता है, तो उससे क्या है, वस्तु गर्म हो जाती है। थर्मामीटर को किसका मा, ताप मापने के लिए डिजाइन किया गया है? तो थर्मामीटर हमेशा मानव शरीर का ताप मापता है। थर्मामीटर किससे कितना माप, कितना ताप माप सकते हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पैंतीस से बयालीस डिग्री सेल्सियस। जीरो डिग्री सेल्सियस का मतलब होता है बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट है, द्रव में ऊष्मा स्थानांतरण किस विधि द्वारा होता है? तो संवहन विधि द्वारा होता है। नेक्स्ट है, ऊष्मा संचरण की विधि कौन सी है? तो ऊष्मा संचरण की विधि है विकिरण, विकिरण विधि है। सेल्सियस का फ़ारेनहाइट में कैसे बदला जाता है? तो दोस्तों इसका हो जाएगा X degree into nine point five plus बत्तीस। जो भी आपका सेंटीग्रेड, सेंटीग्रेड में मान है उसका क्या है, नौ बटे पाँच से गुणा करना है। जैसे मान लो सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड है, उसका नौ बटे पाँच से गुणा करना है, नौ बटे पाँच से गुणा करना है, फिर क्या है बत्तीस जोड़ना है। जैसे एग्जाम्पल लिया मैंने, पच्चीस डिग्री सेल्सियस है, इसमें नौ बटे पाँच का गुणा किया, पाँच से काट दिया, पाँच बार नौ पंजे पैंतालीस, तो पैंतालीस हो गया, प्लस बत्तीस जोड़ देंगे तो पैंतालीस और बत्तीस कितना हो जाएगा, सतहत्तर हो जाएगा। तो सतहत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। प्रयोगशाला तापमापी का परिसर कितना होता है? तो माइनस टेन डिग्री से वन वन ज़ीरो, एक सौ दस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो दोस्तों इसके और बाकी के क्वेश्चन हैं उनको मैं आपके लिए आपके लिए दोस्तों Telegram का लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप देख लेना, मैं PDF डाल दूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं पे ही समाप्त करते हैं। देख लीजिए इन सभी के क्वेश्चंस को मैं Telegram पे अपलोड कर दूंगा, तो जल्दी से हो, ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। फर्स्ट कमेंट में आपको Telegram लिंक मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में देख, देख लेना। तो ये क्वेश्चंस मैं सभी आपके लिए Telegram पर अपलोड कर रहा हूँ, देख लीजिए, टाइम नहीं है इसलिए।